तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे आप a plus B के होल स्क्वायर का यूज करके किसी भी संख्या, चाहे वो दो अंकों की हो या तीन अंकों, कैसे उसका वर्ग निकाल सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहले देखिए a plus बी का होल स्क्वायर होता है a plus बी का whole square is equal to होता है a square plus two a b plus b square. तो हम इस सर्वसमीका का यूज करके कैसे किसी भी संख्या का चुटकियों में वर्ग निकाल सकते हैं, चाहे संख्या दो अंकों की हो, तीन अंकों की हो या चार अंकों की हो। तो चलिए करते हैं शुरू। पहले एक उदाहरण लेते हैं। बता सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए चौदह हमने एक उदाहरण लिया। आपको सिंपली यहाँ पर करना क्या है कि जो पहला अंक है उसको आपको ए मान लेना है और दूसरा अंक को आपको मान लेना है बी। यानी कि यहाँ पर हमारा जो ए हो जाएगा वो एक और जो वी हो जाएगा वो हो जाएगा चार। अब आप इसको यूज करके a plus बी का होल स्क्वायर, इसका वर्ग हमको कैसे निकालना है। देखिए a plus बी का whole square a square plus two a b plus के बी स्क्वायर। तो हमको सिंपली पीछे से शुरू करना है, यानी सबसे पहले हमको करना है बी स्क्वायर। तो बी की जगह यहाँ पे चार है तो चार का स्क्वायर होता है सोलह, तो सोलह का आ जाएगा छः, हासिल लगेगा यहाँ से एक। उसके बाद होता है टू ए बी, यानी दोनों की गुणा का दो गुना, तो दोनों की गुणा हो जाएगी चार ही करना चार, इसका दो गुना हो जाएगा आठ और एक हासिल वाला कितना हो जाएगा नौ। उसके बाद होता है ए स्क्वायर, ए की जगह हमारे पास कितना है एक, तो एक का वर्ग होता है एक। तो इस तरह से आप एक सौ छियानवे आसानी से निकाल सकते हैं। और बताता हूँ मैं आपको, देखिए सोलह, अब देखिए ये पहला अंक और ये दूसरा अंक, आपको सिंपली करना क्या है, वी स्क्वायर यानी बी स्क्वायर होता है छः छः छत्तीस, छत्तीस का छः, हासिल लगेंगे तीन, दोनों की गुणा का दो गुना, तो छः ही करना छः, छः का दो गुना होता है बारह और तीन हासिल वाले कितना हो जाएगा पंद्रह, हासिल लगेगा एक, ए स्क्वायर एक का वर्ग होता है एक और एक हासिल वाला कितना हो जाएगा दो, तो सोलह का वर्ग होता है दो सौ छप्पन। आगे बढ़ते चलिए देख लेते हैं और छत्तीस का देख लेते हैं, थर्टी सिक्स। आप इसको कैसे करेंगे, देखिए पहले हमको करना है बी स्क्वायर उल्टा, तो छः का वर्ग होता है छत्तीस, छत्तीस का आएगा यहाँ से छः, हासिल लगेंगे तीन। उसके बाद दोनों की गुणा का दो गुना, तो दोनों की गुणा हो जाएगी छः तीन अट्ठारह, इसका दो गुना हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस और तीन होते हैं उनतालीस, हासिल लगेंगे फिर से तीन। और ए स्क्वायर, ए का मान कितना है यहाँ पर तीन, तीन का वर्ग हो जाएगा नौ और तीन हासिल वाले नौ और तीन कितने हो जाएंगे बारह। तो इस तरह से छत्तीस का वर्ग कितना होता है बारह सौ छियानवे। आगे देख लीजिए कोई और संख्या ले लेते हैं हम, सेवेंटी फोर ले लेते हैं यहाँ पर, सेवेंटी फोर क्या होता है बी स्क्वायर, बी यानी कि यहाँ पर चार है तो चार का वर्ग हो जाएगा सोलह, हासिल लगा एक। उसके बाद दोनों की गुणा का दो गुना, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस, अट्ठाईस का दो गुना होता है छप्पन, छप्पन और एक सत्तावन, हासिल लगेंगे यहाँ से पाँच। ए स्क्वायर, ए की जगह सात, सात सत्ते उनचास, उनचास और पाँच होते हैं चौहत्तर, सॉरी सात सत्ते उनचास और पाँच हो जाएंगे चौवन। तो इस तरह से आप इसका निकाल सकते हैं चौवन छिहत्तर। संख्या ले लेते हैं आगे कोई एटी सिक्स ले लेते हैं।
एटी सिक्स या चलिए एट्टी एट ले लेते हैं इस बार, ये लीजिए एट्टी एट। तो ए स्क्वायर, ए का मान हो जाएगा यहाँ पर, सॉरी बी का मान हो जाएगा चौंसठ, चौंसठ का चार हासिल लगे छः। उसके बाद दोनों की गुणा का दो गुना, आठ अट्ठे चौंसठ, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस और छः एक सौ चौंतीस का चार हासिल लगे यहाँ से तेरह, आठ अट्ठे चौंसठ, चौंसठ और तेरह हो जाएंगे सात सात, यानी कि सतहत्तर चौवालीस या अठासी का वर्ग हो जाएगा। आगे तीन अंकों की कोई संख्या ले लेते हैं, चलिए मान लीजिए संख्या ले लेते हैं एक सौ इक्कीस ले लेते हैं। चलिए तो यहाँ पर आपको तीन अंकों में क्या करना है, सिंपली जो लास्ट वाला इकाई वाला अंक है उसको आपको मानना है बी, और जो पहले दो अंक है यानी कि यहाँ पर ए बराबर होगा बारह और बी बराबर आपको मानना है इकाई अंक यानी कि एक। तो हमको करना क्या है, ए स्क्वायर, ए का जगह आ जाएगा एक, तो एक का स्क्वायर तो एक ही होता है। उसके बाद क्या होता है, दोनों की गुणा का दो गुना, तो बारह का ना बारह, इसका दो गुना हो जाएगा चौबीस, चौबीस का चार हासिल लगे दो। उसके बाद ए स्क्वायर, ए स्क्वायर कितना हो जाएगा बारह, बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और दो एक सौ छियालीस। तो इस तरह से आप तीन अंकों का निकाल सकते हैं, दो अंकों का निकाल सकते हैं। साथ ही साथ आप एक ट्रिक मैं आपको और बता दूं कि अगर किसी संख्या का इकाई अंक पाँच है, यानी कि किसी भी संख्या का इकाई अंक पाँच है, तो आप उसका वर्ग कैसे आसानी से कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। मान लीजिए संख्या हमारे पास पच्चीस, हमको इसका वर्ग करना है तो कैसे करेंगे। आपको सिंपली करना क्या होता है, पाँच का आपको वर्ग कर देना होता है कितना, पच्चीस, और ये संख्या हमारे पास दो, हमको देखना दो से अगली संख्या कौन सी आती है, दो से आगे क्या आता है तीन, तो दो गुणा तीन कितना होता है, तीन दूनी छः, छः सौ पच्चीस। ऐसे मान लीजिए अगर हमारे पास संख्या है पचपन, तो इसका हमको वर्ग करना है, पाँच का वर्ग हम ऐसे कर देंगे, पाँच पंजे पच्चीस, और पाँच से इस वाले पाँच, ये वाला पाँच, इससे अगली संख्या आती है छः, तो पाँच गुणा छः, छः पंजे तीस। अगर कोई हमारे पास संख्या मान लीजिए सेवेंटी फाइव, तो पाँच का वर्ग पच्चीस और सात से करेंगे इसकी अगली संख्या की गुणा, सात अट्ठे छप्पन। मान लीजिए हमारे पास एक सौ पंद्रह है, आप इसको कैसे निकाल सकते हैं, पाँच का वर्ग हमको करना है पच्चीस और ग्यारह की गुणा इसकी अगली संख्या यानी कि बारह से, तो ग्यारह दूनी बाईस का दो, हासिल लगेंगे दो, ग्यारह का ना ग्यारह और दो तेरह, तो एक सौ बत्तीस पच्चीस तरह से आप एक सौ पंद्रह का वर्ग निकाल सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो। मैंने आपको बताया a+b के होल स्क्वायर से कैसे निकाल सकते हैं, जिसका इकाई अंक पाँच है उससे कैसे निकाल सकते हैं। अगर आप वर्गों से जुड़ी और भी कोई ट्रिक जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।